मेरे प्यारे देश्वासियों, आम तोर पर मन की बात उसमें मैं कई विश्यों को लेकर के आता हूँ, लेकिन आज देश और दुनिया के मन में सिर्फ और सिर्फ एक ही बात है, कोरोना वैश्विक महामारी से आया हुआ ये भहेंकर संकट, ऐसे मैं मैं और कुछ बाते करू, वो उचित नहीं होगा, लेकिन सबसे पहले मैं सभी देश वासियों से शमा माँगता हूँ, और मेरी आत्मा कहती है का आप मुझे जरूर शमा करेंगे, क्योंकि कुछ ऐसे निर्णे लेने पड़े हैं, जिसकी वज़ा से आपको कई तरह की कठिनाईयां उठानी पड़ रही हैं, खास करके मेरे गरीब भाई बहनों को देखता हूँ, तो जुरूर लगता है कि उनको लगता होगा कि ऐसा कैसा प्रधानमंत्री है, हमें इस मुसीबत में डाल दिया, उनसे भी मैं विशेस रुपसे शमा माँगता हूँ, हो सकता है, बहुत से लोग मुझसे नाराज भी हो कि ऐसे कैसे सब को घर में बन कर रहे हूँ, मैं आपकी दिक्कते समझता हूँ, आपकी परिशानी भी समझता हूँ, लेकिन भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश को कोरोना के खिलाब लड़ाई के लिए ये कदम उठाएज बिना कोई रास्ता नहीं था, कोरोना के ख ये कठोर कदम उठाने बहुत आवशक थे, किसी का मन नहीं करता है ऐसे कदमों के लिए, लेकिन दुनिया के हाराद देखने के बारे लगता है कि यही एक रास्ता बचवा है, आपको आपके परिवार को सुरक्षित रखना है, मैं फिर एक बार आपको जो भी असुईदा ह हुई हैं, कठिनाई हुई हैं, इसके लिए छमा वागता हूँ, साथियों हमारी यहां कहा गया है एवम एव विकारह अपीतरुणह साध्यते सुखम यानि बीमारी और उसके प्रकोप से शुरुवात में ही निपटना चाहिए, बाद में रोग असाध्य हो जाते हैं, तब इलाज भी मुश्किल हो जाता है, और आज पुरा हिंदुस्तान हर हिंदुस्तानी यही कर रहा है, भायों, बहनों, माताओं, बुजुर्गों, कोरोना वाइरस ने दुनिया को कैद कर दिया है, यह ज्यान, विज्यान, गरीब, संपन, कमजोर, ताकतवर, हर किसी को चुनो बहुती दे रहा है, यह ना तो राश की सिमाओं में बना है, नहीं यह कोई छेत्र देखता है, और नहीं कोई मौसम, यह वाइरस इंसान को मारने पर उसे समाप्त करने की जीद उठा कर बैठा है, और इसलिए सभी लोगों को पुरी मानव जाती को इस वाइरस के खत्म करन के लिए एक जुठ होकर संकल्प लेना ही होगा, कुछ लोगों को लगता है कि वो लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं, तो ऐसा करके वो मानों जैसे दूसरों के मदद कर रहे हैं, अरे भाई, यह ब्रह्म पालना सही नहीं है, यह लॉकडाउन आपके खुद के बचने के कई दिनों तक इसी तरह धैर्य दिखाना ही है, लक्षमन डेखा का पालन करना ही है, साथियों मैं ये भी जानता हूँ कि कोई कानुन नहीं तोड़ना चाहता, नियम नहीं तोड़ना चाहता, लेकिन कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि अब भी वो स्थीती की को नहीं समझ रहे, ऐसे लोगों को यही कहूंगा कि लोकडाउन का नियम तोड़ेंगे, तो कुरोना वाइरस से बचना मुश्किल हो जाएगा, दुनिया भर में बहुत से लोगों को कुछ इसी तरह की खुश फ़हमी थी, आज ये सब पस्ता रहे हैं, साथियों, हमारे यहां कहा गया है आरोग्यम परंभाग्यम, स्वास्थम सरवार्त साधनम, यानि आरोग्य ही सबसे बड़ा भाग्य है, दुनिया में सभी सुख का साधन स्वास्त ही है, ऐसे में नियम तोड़ने वाले अपने जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर र इस लड़ाई के अनेको योद्धा ऐसे हैं जो गरों में नहीं गरों के बाहर रहकर कोरोना वाइरस का मुकाबला कर रहे हैं। हमें उन से प्रेणा ले ही है। बीते दिनों में मैंने ऐसे कुछ लोगों से फोन पर मात की हैं। उनका उत्सा भी बढ़ाया है और उनसे बाते करके मेरा भी उत्सा बढ़ा है। मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है। मेरा बहुत मन था। इसलिए इस बार मन की बात मैं ऐसे स पाथियों के अनुभव उनसे हुई बाचीत उसमें से कुछ बाते आपसे साजा करूं सबसे पहले हमारे साथ जुड़ेंगे स्री राम गंपा तेजा जी वैसे तो आईटी प्रोफेशनल है आईए उनके अनुभव सुनते हैं येस राम नमस्ते जी हार राम नमस्ते नमस्ते मैंने सुना कि आप कुरोना वाइरस के गंबी संकर से बाहर निकले हैं जरूर मैं आपसे कुछ बात करना चाहता था बताईए आप इस सारे संकर से निकले हैं तो अपना अनुभव मैं सुनना चाहता था मैं आइटी सेक्टर के एंपलॉई हूँ काम के वज़े से दुबाई गयाता मैं मीटिंग के लिए वहाँ पे जाने अन जाने इसे हो गया था वापस आते ही फीवर वो सब चाल हो गयते जी तो पांचे दिन के बाद डॉक्टर्स ने कुरोना विरस का टेस्ट की और उता प यानि जब आपको संकरमन का पता चला और यह उसके पहले पता तो होगा कि वायरस बहुत बहेंकर है और तकलीप कर रहा है तो जब आपके साथ हुआ तो आपको क्या एकदम से इमीजेट क्या रिस्पॉंस आपका पहले तो बहुत डर गया था पहले तो बिलीव भी नहीं क पुरा ऐसे ही चला गयाता लेकिन वहां के डॉक्टर्स और नर्स जो है वह बहुत अच्छे थे मेरे साथ हर देन मुझे कॉल करके मुझे बात कर रहे थे और कॉन्फरेंस दे रहे थे कि कुछ नहीं होगा आप टीक हो जाओगी ऐसे बात करते रहते थे दिन में दो तीन ब परिवार के लोगों की मनस्तिती क्या थी जब मैं हॉस्पिटल में एड्मिट हुआ था पहले तो सब बहुत स्ट्रेस में थे जाड़ा एटेंशन हो सब ता लेकिन हाँ सबसे पहले तो उनका भी टेस्स किये थे सबका नेकिटिव आ गया था वो सबसे बड़ा ब्लेसिंग रखे आपने परिवार की क्या सावदानिया रखी परिवार के लिए तो पहले उसके बार में जब पता चला तब तो में कौरेंटीन के बाद बाद डॉक्टर्स ने बतायते कि और चोज़ा दिन गर पे रहना है और अपने रूम में रहना और सेल्फ को और हॉस क्वारेंट चलिए राम आप स्वस्त होकर के आये हैं आपको और आपके परिवार को मेरी बहुत शुबकामना है लेकिन मैं चाहूंगा कि आपका यह अनुभव आप तो आईटी प्रोफेशन में हैं तो आडियो बना करके लोगों को शेर कीजिए बहुत सोशल मीडिया में वाइरल होगा कि लोग डर भी नहीं जाएंगे अर्थ सेम टाइम कैर करने से कैसे बच सकते हैं वो भी बड़े आराम से लोगों तक पहुंच जाएगा हां यह ऐसा है कि बाहर आते हैं देख रहा हूं सब क्वारेंटीन मतलब एक जेल में जाने के ज़र से जो सुच रहे हैं वह ऐस इसके उपर चलिए राम बहुत वह शुब कामना है आपको थैंक यू थैंक यू थैंक सालोट थैंक यू साथियों जैसा कि राम ने बताया कि उन्होंने हर उस निर्देश का पालन किया जो इनको कोरोना की आश्रंका होने के बार डॉक्टरों ने दिये इसी का प्रणाम है कि आज वो सफस्त होकर सामाने जीवन जी रहे हैं हमारे साथ ऐसे ही एक और साथी जुड़े हैं जिन्होंने कोरोना को पराजित किया है और उनका तो पुरा परिवार इस संकट में फस गया था नौजवान बेटा भी फस गया था आईए आगरा के शिमान अशोक कपूर के स साथ हम बात करते हैं अशोक जी नमस्ते नमस्कार जी मेरा सभागय है आपसे बात हो रही है मैंने फोन इसलिए किया क्योंकि आपका पुरा परिवार इस संकट में फसा था जी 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 मैं जुरूर जानना चाहूंगा कि आपको यह समस्या संक्रमन का पता कैसे चला क्या हु हुआ अस्पिताल में क्या हुआ ताकि मैं आपकी बात सून करके अगर कोई चीजे देश को बताने जैसी होगी तो मैं उसका उप्योग करूंगा बिल्कुल साथ ऐसा साथ कि मेरे दो बेटे हैं यह इटली कहते वहां पर फेर था शूस का हम यह जूते का काम करते हैं जी फ उनको फोड़ी प्राबल्म होई तो वो उस्पिटल चलेगा रामनोर लोया तो उन्होंने उनको पॉजितिव बताया उसको उन्होंने शीफ्ट कर दिया सब्यव तो आप को वह से फोन आया कि आप उड के साथ गये ता आप टेक्स कराएं तो दोड़ों बेचे चलेड़े यहीं अग्राजिस्टिक होस्पीटल वे अग्राजिस्टिक होस्पीटल लोह ने इनको बोला कि आप अपने परवार को भी बुला ले कोई कोई आशी बात दा हो क्या हुआ है वहां सब गया तो लेक्स बताया आपके छे जने जो है मेरे दोनों बेटे मैं मेरी वाइफ मैं अब सब 73 और मेरे वाइफ और वेरे बेटे की वाइफ और मेरा ग्रांट वो 16 साल का है तो हम चे का उन्होंने पोजिटिव बताया तो अपको दिली ले जागा है ज सब्दा जग होस्टिटल ये आगरे वालों ने बेजा उन्होंने दो अमको अपूलेंस भी कोई चार्ज नहीं किया इनकी बड़ी बहरबानी है आगरे के डॉक्तर्स की अड़िस्टेशन की अब पूरा उन्होंने हमें सेयोग किया एंबूलेंस से थीक ठाक ते बैट कैसे अब्को आप ये बूलेंस देदी सग में डॉक्तर वी थे और हमको इनोंने सब्दा जग ऑस्पिटल चोड़ दिया अप्टर तो उन्होंने हमको जो बाड था वहां को उन्होंने शिप्ट कर दिया हम छे को उन्होंने अलग-लग रूम दिया अच्छे रूम थे सब कुष तो सर हम फिस चोदा दिन वहाँ होस्पिटल में अकेले रहते थे और डाक्टरों का जहां तक बात है भुट्स योगराजी बड़ा अच्छा हमको लो ने ठीच किया चाहि स्टाफ हो वह अपनी ड्रेस्पेन के आते थे सिना सर्पता नहीं चलता था यह डाक्टर है या वाड लेकिन जब इतना बड़ा संकट परिवार के सबको आ गया और सोला साल के बच्चे तक पहुंच गया पेपर था सार आज सी एससी के पेपर थे ना तो उसका पेपर था हमने नहीं देखी जाएगे बाद में यह तो सब पेपर हो जाएगे बस सही बात है चलिए आपका पूरे परिवार को गए एक दूसरे का हमां सारा रा मिलते नहीं थे फॉन पर बात कर लेते थे मिलते बिलते नहीं थे और डाक्टरों ने पूरी अमारी के जितनी होनी चाहिए हम उनके अभारी हैं उन्होंने बहुत अच्छा आपार साथ किया और स्टाफ नर्सेस जो थी उन्होंने पूरा हमको सहोग दिया है चलिए मेरी आपको और आपके पूरे परिवार को बहुत-बहुत शुकामना है थैंकियो जी धन्यवास रदा में खुश है कि आपसे मेरी बात हो गई है नहीं हम भी जो पाद्वी सारा हमारे लिए कोई किसी तरह की बतर अवेरनेस के लिए कि जाना हो कुछ करना हो हम हर बकर त्यार है नहीं आप अपने तरीके से आगरा में करिए भुखा है तो इसको खाना खिलाए गरीपी जिंता किजिए और नियमों का लोग पालन करें लोगों को समझाए कि आपका पूरिवार इस बिमारी में फसा था लेकिन आपने न पालन करें तो देश बच जाएगा हमने सब्सक्राइब करना चाहिए और हमने अपनी कलोनी में जाम रहते हैं सब को हमने कह दिया देखो हम आगे है ताव डरें कोई प्रॉब्लम है जांके टेस्ट कराए है और जो लोग अबारे संग जो बिले होंगे यह जो सब टेस्ट सब्सक्राइब करते हैं जैसा कि इन्हों ने कहा कि पैनिक हुए बिना डरे बिना समय पर सही कदम उठाना समय पर डॉक्टरों से संपर करना और उचीत सावधानी रखते हुए इस महामारी को हम पराजित कर सकते हैं साथियों हम मेडिकल स्थर पर इस महामारी से कैसे निपट रहे हैं इसके अनुहों जानने के लिए मैंने कुछ डॉक्टरों से बात की जो इस लड़ाई में पहली पंक्ती में मोर्चा समाले हुए हैं रोज मरा की उनकी गतिविदी इनी पेसेंटों के साथ पढ़ती हैं आ आप तो बिलकुल मोर्चे पर डटे हुए हो तो मैं जानना चाहता हूं कि अस्पतालों में बाकी आपके साथियों का मूर कैसा है क्या है जरा आपको तो इलाज के साथ साथ मरीज की कांसिलिंग भी करनी पढ़ती होगी अगले 14 दिन में आप ठीक होंगे आप घर जाएंगे बिलकुल तो हम अभी तक ऐसे 16 मरीजों को घर भेज चुके है जब बात करते हैं तो overall क्या आता है आपके सामने जब डरे हुए लोग है तो उनकी चिंता क्या सताती है उनको यह लगता है कि आगे क्या होगा अब क्या होगा यह तो बिलकुल एक दम जैसा वो बाहर की दुनिया में देखते हैं कि बाद लोग इतने एक्सायर हो रहे हैं तो हमारे साथ भी ऐसा ही होगा पर हम उनको समझाते हैं कि आपकी कौन सी दिक्कत किस दिन ठीक होगी आपका केस बहुत माइल्ड वाला है नॉर्मल सर्थी जुकाम वाला जो केस होता है वैसा ही है तो जैसे वो ठीक हो जाता है पांक साथ दिन में आप भी ठीक हो जाएंगे फिर हम आपके टेस्ट करेंगे जब वो नेगेटिव आएंगे तब आपको घर बेश सकते हैं और हम इसलिए उनकी बार बार हज़ दो तीन चार गंटे में उनके पास जाते हैं लेकर को लगता है जीवन का सबसे बड़ा सेवा का काम उनके और बाव बनता है सबको हम अफने वाली को बात नहीं एक nuestro लिए पर हिससी नहीं अगर हम पूरी precaution लेंगे मरीश को अच्छे से precaution समझाएंगे कि आपको ऐसे करना है तो सब चीजे ठीक रहेंगे चलिए डॉक्टर आपके हाँ तो बहुत बड़ी मातरा में पेशन भी आते हैं और आप बिलकोल जी जान से लगे हैं आपसे बात करके अच्छा लगा मैं आपके साथ हूँ लड़ाई लड़ते रहे हैं आपका अशिरवाद रहे हैं यही हम चाहते हैं बहुत सुब कामना है वही है थैंक यू नितेश जी आपको बहुत बहुत साधुवाद आप जैसे लोगों के प्रयासों से भारत करोना के खिलाप लड़ाई में अवश्य विजय होगा मेरा आप से आगर हैं कि आप अपना ध्यान रखे अपने साथियों का ध्यान रखे अपने परिवार का ध्यान रखे दुनिया का अनुभव बताता है कि इस बिमारी से संकर्मित होने वाले वेक्तियों की संक्या अचानक बढ़ती हैं अचानक होने वाली इस वृद्धी की वजह से विदेशों में हमने अच्छी से अच्छी स्वास्त सेवा को जवाब देते हुई देखा है। भारत में इस्थिती ना आये, इसके लिए ही हमें निरंतर प्यास करना है। एक और डॉक्टर हमारे साथ पूने से जुड़ रहे हैं सिमान डॉक्टर बोर से। आपने आपको इस कोरोना के मरीजों के लिए ही समर्पित कर दिया है। तो आपकी बात में बहुत ताकत है तो मैं सुनना चाहता हूं। सर्जी मैं यहां पे बीजे मेडिकल कॉलेज पूना है, वहां पे प्रोफेसर हूं। और हमारे पूना मुंसिकल कॉर्परेशन होस्पिटल है नाइडव होस्पिटल कर दिया है। वहां पे जनेवरी 2020 से स्क्रीनिंग सेंटर चालो हो गया है। वहां पे आज तब 16 कोविड-19 पॉजिटिव केसे निकले हैं। वहां पेजिए उसमें से हमने ट्रिमिंट रिकमें के उनको को वारंटेन एकर करके एसोलेशन करके कर शाच कर दिया है। और भी बाती नौ केसे हैं यह नो रिए अलसो वेरी सेबल आप तो नुवल जो आप वारिस बोडिमें होते ह। यहां पर जो चोटा है सर लेकिन अईसा मालूब हो रहा है यंग पॉपुलिशन भी अफेक्ट होई है और यंग पॉपुलिशन अफेक्ट हो जादा सीरेस्ट नहीं है सर वह माइल बिसीज है और वह पेशन्ट लोग काथी अच्छे हो रहे ता और अभी एज जो माई लोग है वहां पे वहां पे वहां पे आर अलसो गोई तो बिवेल और नॉट गोई टुटिरेस्ट लेकिन वाच अंडेली डिसीज लेकिन आर अलसो गोई ती वेल इन कानि फोर फाई दे जो लोग हमारी अहां सब्स्पिक करके आते हैं इंटरनेशनल ट्रावर और जो उसमें क्या समझाते हैं आप गर में रहने के लिए क्या क्या समझाते हैं आप जड़ा बताईए अगर आपके पास सानिटाइजेशन नहीं है पिर भी अपना सादा स्पल साबुन पर पानी से हाथ साफ करना है और जब आपको खांकी आएगी तो आप सादा रुमार लगा के उसके उपर खांकी करना है तो जो द्रॉपलेट थे वो ड्रॉपलेट ज्यादा दूर तक नहीं जाए और जमीन पर जमेंपे ना गिरने के वजह से वगर हाथ लग जाता है तो किसी को फैलना पॉसिबल नहीं होगा यह समझा रहे हैं इसरे बास संधा रहे हैं कि कर रहे हैं चलिए डॉक्टर आपनों बहुत अच्छी सेवा कर रहे हैं आपकी पूरी टीम लगी है मुझे विश्वास है कि हमारे जितने भी पेशन्स आये हैं सब सुरक्षित हो करके अपने घर जाएंगे और देश में भी हम इस लड़ाई में जीतेंगे आप सबके लोगो साथ ही आपको पूरे देश को इस संकट से बाहर निकालने में जूटे हैं ये जो बाते हमें बताते हैं उन्हें हमें सुनना ही नहीं है बलकि अपने जीवन में उतारना भी है आज जब मैं डॉक्टरों का त्याग तपस्या समर्पन देख रहा हूं तो मुझे आचारिय च चरक ने डॉक्टरों के लिए बहुत सटिक बात कही है और वाज हमारे डॉक्टरों की जीवन में हम देख रहे हैं आचारिय चरक ने कहा है ना आत्मार्थम न अपिकरमार्थम अतभूत दयाम प्रति वर्तते यत चिकित सायाम ससर्वम इतिवर्तते यानि धन और किसी खास कामना को लेकर नहीं बल्कि मरीज की सेवा के लिए दया भाव रख कर कारे करता है वो सर्वस्रेष्ट चिकित्सक होता है शाथियों मानवता से भरी हुई हर नर्श को आज में नमन करता हूँ आप सभी जिस सेवाभाव के साथ काहरे करते हैं वो अतुलनिया है ये भी सैयोग है कि इस वर्ष यानी 2020 को पुरावीश्व International Year of the Nurse and Midwife के तौर पर मना रहा है इसका समन 200 वर्ष पुर्व 1820 में जन्म लेने वाली Florence Nightingale से जुड़ा हुआ है जिनोंने मानव सेवा को नर्सिंग को एक नई पहचान दी एक नई उचाई पर पहुँचाया दुनिया की हर नर्स के सेवा भाव को समर्पित ये वर्ष निश्चित तोर पर पूरे नर्सिंग समुदाय के लिए बहुत बड़ी परीशा की घड़ी बन करके आया है मुझे विश्वास है कि आप सभी इस इमतहान में नसिव सफल होगी बलकि अनेकों जीवन भी बचाएगी आप जैसे तमाम साथियों के होसले और जज़वे के कारण ही इतनी बड़ी लड़ाई हम लड़ पा रहे हैं आप जैसे साथी चाहे वो डॉक्टर हो, नर्स हो, परामेडिकल, आशा, एनम कारकरता, सभाई कर्मचारी हो आपके स्वास के भी देश को भाव चिंता है इसी को देखते हुए ऐसे करीब 20 लाग साथियों के लिए 50 लाग रुपिय तक के स्वास्त विमा की गोश्टा सरकाने की है ताकि आप इस लड़ाई में और अधिक आत्मविश्वास के साथ देश का नेत्रूत्व कर सके हैं मेरे पहरे देश वास्यों करोना वाइरस के खिलाब इस जंग में हमारे आस पास ऐसे अनेएक लोग हैं जो समाज के रियल हीरो है और इस परिस्तिति में भी सबसे आगे खड़े हैं मुझे नरेद्र मोदी एपर नमो एपर बैंगलूरू के निरंजन सुधाकर हवाले जी ने लिखा है कि ऐसे लोग डेली लाइफ हीरोज है ये बात सही भी है ये वो लोग है जिन की वज़े से हमारी रोजमरा की जिन्दगी आसानी से चलती रहती है आप कलपना करिए कि एक दिन अपके घरों में नल में आने वाला पानी बंद हो जाए या फिर आपके घर की बिजली अचाना कट जाए तब ये डेली लाइफ हीरोज ही होते हैं जो हमारी दिक्कतों को दूर करते हैं जरह आप अपने पडोस में मोजूद छोटी परचुन की दुकान के बारे में सोचिए आज के इस कठीन समय में वो दुकानदार भी जोखिम उठा रहा है आखिर किसलिए इसलिए ना कि आपको जरुरत का सामान मिलने में कोई परेशानी ना हो ठीक इसी प्रकार उन ड्राइवर्स उन वर्कर्स के बारे में सोचिए जो बिना रुके अपने काम में डटे हैं ताकि देश भर में आवश्यक वस्तुओं की सप्लाई चेन में कोई रुकावट ना आए आपने देखा होगा बैंकिंग सेवाओं को सरकार ने चालू रखा है और बैंकिंग सेक्तर के हमारे लोग पूरे लगन से पूरे मन से इस लड़ाई का नित्रूत्व करते हुए बैंकों को समालते हैं आपकी सेवा में मौजूद है आज के समय सेवा छोटी नहीं है उन बैंक के लोगों का भी हम जितना धन्यवाद करे उत्रा कम है बड़ी संक्या में हमारे साथ ही ई-कॉमर्स से जुड़ी कंपनियों में डिलिवरी परसन के रुप में कार कर रहे हैं ये लोग इस कठिन दोर में भी ग्रॉसरीज की डिलि internet का इस्तमाल कर रहे हैं उन सब को सुचारू रखने के लिए कोई ने कोई अपनी जिन्दगी खपा रहा है इस दोरान आप पैसे अधिकाउंस लोग जो डिजिटल पेमेट आसानी से कर पा रहे हैं उसके पीछे भी बहुत से लोग काम कर रहे हैं लोकडाउन के दोरान यह हार प्रकड करता हूं और उनसे अनूरवत करता हूं कि वे अपने लिए भी हर तरह के सेफ्टी प्रेकॉसंस लें अपना भी ख्याल रखें अपने परिवार जनों का भी ख्याल रखें मेरे पैरे देश्वास्यों मुझे कुछ ऐसी घटनाओं का पता चला है जिनमें कोरोन अत्यनत पिड़ा हुई है यह बहुत दुर्भागे पोण है हमें यह समझना होगा कि मौजूदा हालात में अभी एक दुसरे से सिर्फ सोशल डिस्टन्स बना कर रखना है न की इमोशनल या हुमन डिस्टन्स ऐसे लोग कोई अपरादी नहीं है बलकि वायरस के संभवित पीडित भर है इन लोगोंने दूसरों को संक्रमन से बचाने के लिए खुद को अलग किया है और क्वारंटाइन में रहे हैं कई जगह पर लोगोंने अपनी जिम्मेदारियों को गंभितार से लिया है यहां तक कि वायरस के कोई लक्षन नहीं दिखने पर भी उन्होंने ख तुनिस्षित करना चाहते हैं कि किसी भी सुरत में कोई दूसरा अव्यक्ति इस वायरस से संक्रमित न हो पाए इसलिए जब लोग खुद इतनी जिम्मेदारी दिखा रहे हैं तो उनके साथ खराब व्यहवार करना कहीं से भी जायद नहीं है बलकि उनके साथ साहनुभूत पूरवक सहयोग करने की आवशक्ता है कोरोना वायरस से लड़ने का सबसे कारगर तरीका सोशल डिस्टंसिंग है लेकिन हमें ये समझना होगा कि सोशल डिस्टंसिंग का मतलब सोशल इंट्रेक्शन को खतम करना नहीं है वास्तव में ये समय अपने सभी पुराने सामाजि की रिस्तों में नई जान फुकने का है उन रिस्तों को तरो ताजा करने का है एक प्रकार से ये समय हमें ये भी बताता है कि सोशल डिस्टंसिंग बढ़ाओ और एमोशनल डिस्टंस गटाओ मैं फिर कहता हूँ सोशल डिस्टंसिंग बढ़ाओ और एमोशनल डिस्टंस पठाओ, कोटा से येश्वर्धन ने नरेन मोदी एप पर लिखा है कि वे लॉकडाउन में फैमिली बॉंडिंग को मजबूत कर रहे हैं, बच्चों के साथ बॉर्ड गेम्स और क्रिकेट खेल रहे हैं, किचेन में नहीं नहीं डिसेज बना रहे हैं, जबलपूर की निरुप साथी बागवानी का स्वक भी पुरा कर रहे हैं, वहीं राइपूर के परिक्षित, गुरु गाम के आर्यमन और जार्खन के सुरिज्जी का पोस्ट पढ़ने को मिला, जिसमें उन्होंने अपने स्कूल के दोस्तों के E-Reunion करने की चर्चा की हैं, उनका ये आइडिया काफ सिमा कर देखिए, भूमनेश्वर के प्रत्युस और कोलकत्ता की वसूधा मैं ने बताया कि वे आजकल उन किताबों को पढ़ रहे हैं, जिने अब तक पढ़ नहीं पाये थे, सोचल मीडिया में ही मैंने देखा कि कुछ लोगों ने वर्षों से घर में पढ़े, तबला, व मुश्किल की इस घरी में आपको मुश्किल से एक ऐसा पल मिला है, जिसमें आपको न केवल अपने आप से जुड़ने का मोका मिलेगा, बलकि आप अपने पैसन से भी जुड़ पाएंगे, आपको अपने पुराने दोस्तों और परिवार के साथ भी जुड़ने का पूरा आउसर मिलेगा, नमो एप पर मुझे रूड की से ससी जी ने पुछा है कि लोगडाउन के इस समय में मैं अपनी फिट्रेश के लिए क्या करता हूं, इन परिस्तितियों में नवरात्री का उपास कैसे रखता हूं, मैं आपको बता दो, मैंने आपको बाहर निकलने के लिए मना किया है, लेकिन आपको अपने भीतर जोकने के लिए अवसर भी दिया है, ये मोका है, बाहर मत निकलो, लेकिन अपने अंदर प्रवेश करो, अपने आपको जानने का प्रयास करो, जहां तक नवरात्री के उपास की बात है, ये मेरी और शक्ति के भक्ति के बीच का करता हूं कि मैं social media में मैं क्या करता हूं उसके विशे में कुछ videos upload करूंगा नरेद्र वोधी एप पर आप जुरूर उस video को देखेंगे जो मैं करता हूं संभवत हो उसमें से कुछ बाते आपके काम आ जाए लेकिन एक बात समझ लीजिए कि मैं fitness expert नहीं हूं और नहीं मैं yoga teacher ह हूं हाँ इस जरूर मानता हूं कि योगी के कुछ आसनों से मुझे बहुत लाव हुआ है लोगडाउन के दोरान आपको भी हो सकता है ये बाते कुछ काम आ जाए साथियो करना के खिलाब ये युद्ध अभुत्पुर्व भी है और चुनवतिपुर्ण भी इसलिए इस दो दुनिया के इत्यास में कभी देखने और सुनने को नहीं मिले कोरणा को रोकने के लिए जो तमाम कदम भारत वास्यों ने उठाए हैं जो प्रयास अभी हम कर रहे हैं वही भारत को कोरणा महामारी पर जित दिलाएंगे एक-एक भारतिय का संयम और संकल भी हमें मुश्किल स्कृत्ति से भार निकालेगा साथ साथ गरीबों के प्रति हमारी संवेदनाय और अधिक तीव्र होनी चाहिए हमारी मानवता का वास इस बात में है कि कहीं भेर भी कोई गरीब दुखी भूका न जराता है तो इस संकट की घड़ी में हम पहले उसका पेट भरेंगे उसका जरूरत की चिंता करेंगे और यह हिंदुस्तान कर सकता है यह हमारे संस्कार है यह हमारी संस्कृत ही है मेरे प्यारे देशवासियों आज हर भारतिय अपने जीवन की रक्षा के लिए घर में बंध है लेकिन आने वाले समय में यही हिंदुस्तानी अपने देश के विकास क लिए सारी दिवारों को तोड़ कर आगे निकलेगा देश को आगे ले जाएगा आप अपने परिवार के साथ घर पर रहिए सुरक्षित और सावधान रहिए हमें ये जंग जीतना है जरूर जितेंगे मन की बात के लिए फिर अगले महने मिलेंगे और तब तक इस संकटों को महत करने में हम सफल हो भी जाएं इसी एक कलपना के साथ इसी एक शुपकामना के साथ आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार मैं हूँ जायासनहा आरोग्यम परम भाग्यम स्वास्त्यम सरवार्थ साधनम यानि की आरोग्य ही सबसे बड़ा भाग्य है दुनिया में सभी सुख का साधनम